आज ही के दिन यानी इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में लद्दाख के हॉट स्प्रिंग क्षेत्र में तैनात एक छोटे से पुलिस गश्ती दल पर चीनी सैनिकों द्वारा घात लगाकर हमला कर दिया था, जिसमें दस पुलिसकर्मियों ने अपना बलिदान दिया था।
तभी से हर वर्ष पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है और उन शहीद हुए पुलिस कर्मियों को श्रद्धांजलि अर्पित की जाती है। शिवपुरी में भी पुलिस परेड ग्राउंड पर यह आयोजन संपन्न हुआ, जिसमें पुलिस जनप्रतिनिधियों, सर्वधर्म गुरुओं सहित कलेक्टर और जिला जज सहित गणमान्य लोग ने पुष्प चढ़ाकर श्रद्धांजलि अर्पित की। इस कार्यक्रम में इस वर्ष दिवंगत पुलिसकर्मियों की पत्नियों को भी सम्मानित किया गया। एक परेड का भी आयोजन किया गया, जिसमें सिर और हथियार झुकाकर शहीदों को याद कर श्रद्धांजलि दी गई। इस मौके पर एक प्रदर्शनी भी लगाई गई, जिसे सभी अतिथियों को दिखाया गया। शिवपुरी से यूसुफ खान की रिपोर्ट।
में यहाँ आयोजित है। हमारे पुलिस के वरिष्ठ अधिकारीगण, सभी जवान इन वीर जवानों को श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं। श्रद्धावनत हैं हम, हमेशा हम याद करते रहें, क्योंकि रात दिन ये जवान, जहां एक और हमारे सेना के जवान सीमाओं की रक्षा करते हैं और वहीं पुलिस के हमारे ये जवान, हमारे अधिकारी और कर्मचारीगण अपना सुख, अपना दुख, अपने परिवार का सुख दुख सभी को भूलकर चौबीस इंटू सेवन, चौबीस घंटे सातों दिन लगातार हमारी रक्षा में सेवारत रहते हैं। और बहुत से जवानों ने इस क्रम में, जैसा कि आदरणीय एस पी साहब ने अभी नामों का वाचन किया, हमारे देश भर के वो पुलिस के वीर जवान, हमारे शिवपुरी जिले के भी तमाम ऐसे जवान हैं जिन्होंने हमारी रक्षा में अपने प्राणों का बलिदान किया है। उन सभी को हम आज याद कर रहे हैं इस पुलिस परेड ग्राउंड पर। इस जय जवान ज्योति के समक्ष हम उन्हें याद कर।
है ना सर? ये पुलिस स्मृति दिवस क्यों मनाया जाता है और क्या क्या आज कार्यक्रम हुआ?
ये आज ही के दिन इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को आ, हमारा देश के दस जो पुलिसकर्मी थे वो चाइनीज़ हमले में शहीद हुए थे। उनकी याद में ये पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है और एक शहीद परेड का आयोजन किया जाता है। ये पूरे देश भर में जितने पुलिस यूनिट हैं सब में एक कार्यक्रम किया जाता है और उसमें जो साल भर में जिन लोगों ने पुलिस की ड्यूटी में करते करते हुए अपना जीवन बलिदान किया है उनके नाम भी याद किए जाते हैं, उनको श्रद्धा सुमन भी अर्पित किए जाते हैं। आज एक कार्यक्रम हमारे यहाँ भी रखा गया था शिवपुरी ज़िले में भी, और इसमें हमारे डी जे और डी एम साहब और हमारे जनप्रतिनिधि और पुलिस के अधिकारी और बाकी लोग भी काफ़ी अच्छी संख्या में गणमान्य लोग शामिल हुए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।